वहीं देश के 15वें राष्ट्रपति के लिए वोटों की गिनती चल रही है। इस चुनाव के नतीजे शाम तक आने की संभावना है, लेकिन शुरुआती रुझान जो सामने आ रहे हैं उसमें द्रौपदी मुर्मू काफी आगे लीड लेती हुई बताई जा रही हैं। आपको बता दें, राष्ट्रपति चुनाव में सांसदों के वोटों की गिनती पूरी इसी के साथ हो चुकी है। द्रौपदी मुर्मू ने तीन लाख अठहत्तर हजार के मूल्य के साथ 540 वोट हासिल किए हैं। यशवंत सिन्हा ने एक लाख पैंतीस, पैंतालीस हजार छह सौ के मूल्य के साथ 208 वोट हासिल किए हैं। कुल 15 वोट अभी तक अवैध पाए गए हैं। राज्यसभा के महासचिव ने कुछ खुद इस बात की जानकारी दी है और साफ तौर पर देखा जा सकता है कि एक अच्छे मार्जिन के साथ द्रौपदी मुर्मू लगातार आगे बनी हुई हैं। तकरीबन डेढ़ सौ से 200 वोट्स का मार्जिन जो है वो अभी नजर साफ तौर पर आ रहा है। वहीं नतीजे आने से पहले ही भारतीय जनता पार्टी ने जश्न की तैयारियां शुरू कर दी है। साथ ही एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के पैतृक गांव में भी जश्न का माहौल, जश्न की तैयारियां साफ तौर पर देखी जा सकती हैं। लोगों में गर्व की भावना है कि उनके गांव की एक साधारण सी महिला, उनके समाज का नेतृत्व करने वाली महिला, उनका सामाजिक सरोकार को हमेशा मजबूती के साथ पेश करने वाली महिला देश की सर्वोच्च नागरिक महामहिम राष्ट्रपति बनने की तरफ बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रही हैं और प्रबल संभावना ही है कि अब वही देश की राष्ट्रपति बनने के लिए जाएंगी। और ये भी बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा आज पता लगी कि द्रौपदी मुर्मू के पास वो पहुंचेंगे नतीजे स्पष्ट होते ही, और उन्हें बधाइयां देने की तैयारियां जो हैं वो अभी से शुरू हो गई हैं। जो रिटर्निंग अधिकारी हैं उन्होंने इस बात की जानकारी दी है कि बैलेट पेपर्स की पहले राउंड की काउंटिंग के बाद जितने भी एमपीज हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, उनके सभी के वोट काउंट्स कर ली गए हैं। तकरीबन 748 टोटल वोट्स थे जो कि वैलिड वोट है। इसके अलावा 15 वोट इनवैलिड भी पाए गए हैं, अवैध वोट पाए गए हैं। 540 वोट्स जो हैं वो द्रौपदी मुर्मू को मिले हैं। अगर संख्या के लिहाज से देखें, वोट वैल्यू के लिहाज से, तो ये संख्या 3,78,000 की है। और इसी के साथ 208 वोट जो हैं वो यशवंत सिन्हा को मिले हैं, जिसकी वोट वैल्यू बनती है 1,45,600। कुल मिलाकर 748 वोटों की गिनती की जा चुकी है। और राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू का जो जिला है मयूरभंज, पूरे जिले में खुशी का माहौल है। उनका पैतृक गांव रायरंगपुर, वहां भी लोग जश्न मना रहे हैं, लोगों में गर्व का माहौल है। प्रवीण अत्रे जी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। बहुत स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
जो रिटर्निंग ऑफिसर है उन्होंने जानकारी दी है 540 वोट द्रौपदी मुर्मू जी को मिले हैं, 15 अवैध हैं, 208 यशवंत सिन्हा जी के पास हैं। एक अच्छा खासा वोटों का मार्जिन है, डिफरेंस है।
देखिए केशव जी, जिस दिन द्रौपदी मुर्मू जी का कैंडिडेचर घोषित हुआ था, उसी दिन ये सुनिश्चित हो गया था कि द्रौपदी मुर्मू जी बहुत बड़े मार्जिन से चुनाव जीतने वाले हैं।
हम्म।
जिस तरह से जो विरोधी दल थे उन्होंने भी इनको समर्थन देना शुरू किया, जिस तरह से झारखंड मुक्ति मोर्चा ने समर्थन दिया, और आपने देखा होगा ममता बनर्जी का एक बयान आया था कि अगर हमें पहले पता होता तो हम भी समर्थन करते। तो वो सब काफी था बताने के लिए कि भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रपति पद के लिए एक आदिवासी महिला जो समाज सेवा में संलिप्त है, जिनका इतिहास है कि उन्होंने कन्याओं के लिए बहुत बेहतर काम किया, समाज के लिए बहुत बेहतर काम किया, तो ऐसे कैंडिडेट का पहले डिसाइडेड था।
निश्चित तौर पर बहुत शुक्रिया आपका साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए। प्रवीण अत्रे जी हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने कहा कि पहले से ही जीत सुनिश्चित की जा रही थी द्रौपदी मुर्मू की और एक औपचारिकता पर चुनाव था, लेकिन निश्चित तौर पर एक मास्टर स्ट्रोक भारतीय जनता पार्टी का द्रौपदी मुर्मू के रूप में कहा जा सकता है, जो कि एनडीए के द्वारा रखा गया। और यशवंत सिन्हा जो शुरुआत में लग रहे थे कि विपक्षी ताने बाने को एक साथ लेकर आगे बढ़ पाएंगे, महज तेरह से चौदह विपक्षी पार्टियां ही उनके साथ आ पाई, उनसे ज्यादा पार्टियों का समर्थन द्रौपदी मुर्मू अपने साथ लेकर चलने में कामयाब रही, जिसका नतीजा यह है कि एक अच्छे खासे मार्जिन के साथ द्रौपदी मुर्मू अभी आगे बढ़ रही हैं।